हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। तैयार हो जाइए क्योंकि चारों तरफ जो है अब अच्छे अच्छे पकवानों की खुशबू आने वाली है, पूरा घर सजने वाला है और सबको एक्साइटमेंट का डबल डोज मिलने वाला है, क्योंकि अब सभी को लड़के वाले देखकर तो हाँ कर चुके हैं, लेकिन उससे भी ज्यादा बड़ी खुशी जो है वो आ चुकी है यहाँ पर छोटे वाले चव्हाण निवास में। यानी कि अब पुराना भव्य चव्हाण निवास तो नहीं रहा है, तो छोटा चव्हाण निवास ही से कहा जाएगा, क्योंकि यहां पर लौट कर आने वाला एक ऐसा शख्स जिसको लेकर पूरा घर यहां पर दुल्हन की तरह सजाया जा चुका है। पकवान बनाए जा रहे हैं, चारों तरफ अच्छी अच्छी मिठाइयां बनाई जा रही है और किसी भी तरीके की कमी ना रहे, क्योंकि हमारा वीनू वाला फिर से लौट कर आ रहा है। और यहां पर आने वाले एपिसोड में भवानी काकू पूरी तरीके से जो है तैयारियों में लगा देने वाली है हरिणी को, अश्विनी को, और इसी के साथ ही सभी भी काफी ज्यादा खुश होने वाली है, क्योंकि यहां पर विनू दादा वापस आने वाले हैं। अब यहां पर देखो बहन की शादी तय हो चुकी है तो विनू दादा का आना तो बनता ही है। अब विनू दादा यहां पर आने वाले एपिसोड में एंट्री लेते हुए आपको नजर आएंगे, जिनको लेकर पूरी तैयारियां घर में चालू हो चुकी है। यहाँ पर सभी लोग खाना वाना बना रहे हैं, सारी लोग तैयारियां कर रहे हैं कि किसी भी तरीके से बस वीनू आ जाए, उसकी स्वागत में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए। अब आप सोच रहे होंगे कि यार ये भवानी काकू तो आखिरकार सभी और वीनू में भी फर्क करने लग गई, इतना तो ये बचपन में भी नहीं करती थी। अब देखिए यहाँ पर सभी का जो प्राइस टैग है वो उसके घर के कामकाज से टैग किए तय किया है भवानी काकू ने कि अगर लड़की को घर का कामकाज आता है वो घर के काम काज कर सकती है, और अगर बाहर नहीं जाती है तो उसका प्राइस टैग काफी अच्छा है। लेकिन भवानी काकू के अनुसार लड़के का प्राइस टैग तब अच्छा होगा जब वो पढ़ लिख कर अच्छा डॉक्टर बन जाएगा। अब यहाँ पर पूरी तरीके से जो है यहाँ पर विनायक को अच्छा डॉक्टर बनाकर जो है भवानी काकू उसकी भी शादी कराकर अच्छा खासा पैसा कमाना चाहती है उसकी शादी से, ताकि यहाँ पर कंडीशन जो है वो घर की फाइनेंशियली थोड़ी सी बेहतर हो जाए। अब यहां पर देखिए आप सभी को जानकर हैरानी होगी कि विनायक का किरदार यहां पर आने तो वाला है, लेकिन जिस तरीके का वो बचपन में था ठीक उसी तरीके का वो नहीं रहने वाला। वेल यहाँ पर पहले भी वो बचपन में भी सभी को और सभी को मुसीबत में छोड़कर अकेला भाग गया था, लेकिन वो उस समय बच्चा था तो सभी लोगों ने उसको माफ किया कि ठीक है बच्चा है, डर गया होगा इसलिए चला गया। लेकिन आने के बाद भी यहाँ पर वीनू अपना स्वार्थ ही सिद्ध करते हुए आपको नजर आएगा और विनायक यहाँ पर एक बार भी सभी की मर्जी और सभी का ध्यान नहीं रखने वाला है, और वो एक बार भी उससे ये नहीं कहेगा कि सभी तुझे शादी करनी है या फिर तू पढ़ना लिखना चाहती है। यहाँ पर जो सभी है वो पूरी तरीके से जो है विनू से एक्सपेक्टेशन रखती है कि विनायक उसका साथ देगा और उससे किसी भी गलत रास्ते पर जाने से बचाएगा और उसके सपनों को पूरा करने में मदद करेगा, क्योंकि इतना बड़ा भाई जो है वो बाहर से पढ़ाई कर कर आ रहा है, डॉक्टरी की पढ़ाई कर कर आ रहा है, तो यहाँ पर सपोर्ट के लिए तो सब कोई ही उसका आस लगाए बैठे हैं। पर यहाँ पर विनायक जब आने वाला है तो वो तो खुद के ऐशो आराम के बारे में सोचने वाला है कि यार यहाँ पर घर में जो है उतना वो मज़ा नहीं है जो मेरे पुणे में पढ़ाई में मैं कर लेता हूँ, वहाँ पर तो अच्छे मज़े हैं मेरे और वहाँ पर ही सब कुछ ठीक है। और यहाँ पर विनायक का किरदार एकदम सेल्फिश आपको नजर आने वाला है आने वाले एपिसोड के अंदर, जिसको देखने के बाद आप लोग ये कहेंगे बस अब तो यही देखना बाकी रह गया था कि जिससे एक्सपेक्टेशन थी कि ये तो कुछ अच्छा करेगा, वो भी अब ऐसा ही निकल कर आया है। वेल, दोस्तों यहाँ पर सभी की जो शादी है वो तय हो जाने वाली है। आने वाले एपिसोड के प्रीकैप में आप लोगों ने देखा है कि सभी कहती है कि ठीक है मैं पसंद आ चुकी हूं इस डांस के बावजूद भी। तो यहां पर जो है, क्योंकि यहाँ पर घर वालों को देखिए, सामने वालों को जो है लड़के को बहुत ज्यादा सभी पसंद आ चुकी है, बाकी घर वाले जो उनकी दादी थी वो तो मतलब कुछ ऐसी थी कि ऐसे मेहमानों को मैं तो चाय तक ना पूछूं। अब ऐसे में दोस्तों यहाँ पर शादी के लिए उन्होंने हाथ तो कर दिया है, लेकिन सभी जैसे उनसे बात करने की कोशिश करेगी कि देखिए मेरी शर्त यह है कि मैं शादी से बाद भी जो है वो पढ़ाई को कंटिन्यू रखने वाली हूँ और मेरा सपना है कलेक्टर बनने का आई और मैं ये जरूर बनकर रहूंगी। लेकिन यहाँ पर भवानी काकू जो है उसकी बात को बीच में ही यहाँ पर काटते हुए आपको नजर आएगी और पूरी तरीके से यहाँ पर जो है भवानी काकू उसकी बात को काट देगी और कहेगी कि ठीक है मुंह मीठा कीजिए, शादी तय हो चुकी है तो अब तो सीधे शादी ही होगी और यहाँ पर शुभ काम में देरी क्यों, जितना जल्दी हो सके यहाँ पर शादी को हम लोग तय कर देते हैं। अब यहाँ पर पूरी तरीके से भवानी काकू जो है इस चीज को लेकर हैरान है, परेशान है कि यहाँ पर सभी कुछ गड़बड़ ना कर दे, इसीलिए वो सभी को बोलने का मौका तक नहीं देने वाली है। और यहाँ पर चट मंगनी पट ब्याह का सीन आपको देखने को मिलने वाला है, क्योंकि यहाँ पर सभी की शादी की तैयारी अब यहाँ पर विनायक के आने के बाद जो है वो शुरू हो जाने वाली है। अब यहाँ पर एक तरफ तो ये विनायक की, सभी की, भवानी काकू की, अश्विनी की, निनाद की इनकी कहानी चल रही है, तो दूसरी तरफ जो ईशान है वो भी काफी ज्यादा जो है पत्रलेखा और विराट वाली सीन को कॉपी करते हुए नजर आ रहा है। अब यहां पर I don't know why serial के मेकर्स जो है हम सभी के जले पर नमक छिड़कना चाहते हैं या फिर वाकई में उनकी मंशा जो है वो हमें कुछ वही कॉपी पेस्ट करके दिखाने की है। अब यहां पर माना सही और विराट सही और माफ कीजिएगा पत्रलेखा और विराट के बीच में ऐसे सीन हुए थे, जरूरी नहीं है ना यार बीस साल बाद भी नए जनरेशन के साथ भी वही सीन हो, वो भी वही बेवकूफी करे। अब यहाँ पर आग के अंदर कूदना और हीरो का बचाना कोई अच्छी बात तो है नहीं, इसे तो हम लोग जो है मंद बुद्धि ही कहेंगे अगर कोई इतनी बड़ी शख्स जो है वो जाकर इतनी डांस में इतनी मग्न हो रही है कि आग में कूद रही है, तो भाई यार इसे अच्छी बात तो बिल्कुल नहीं कहेंगे, अच्छे संस्कार तो नहीं कहेंगे ना। अब आप दोस्तों यहाँ पर अपने घर में आप लोग ऐसे करेंगे तो मतलब आपके घर वाले डांट देंगे भाई देख ले यार क्या कर रहा है, आग से जल सकता था तुझे नुकसान हो सकता था। लेकिन यहाँ पर सीरियल के मेकर्स को पसंद है क्योंकि यहाँ से उनको रोमांटिक सीन मिल जाते हैं दिखाने के लिए, और शायद इस बार वो हमारे जले पर नमक भी छिड़कना चाहते हैं। ऑल ओवर दोस्तों आप इस जले के नमक छिड़कने का किस तरीके से इलाज करने वाले कमेंट सेक्शन में बताइएगा, और आने वाले एपिसोड के लिए विनायक के लिए कितने ज्यादा एक्साइटेड कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिए। कोई भी सवाल है पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में, instagram पर भी सपोर्ट कर दीजिएगा, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर देना, आपके फेवरेट टीवी सीरियल से जुड़ी अपडेट मैं आपको लगातार यहां पर पहुंचाता रहता हूं। मैं मिलूंगा आप सभी लोगों से अगले वीडियो में, जब तक के लिए thank you दोस्तों।